जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या कहा, the compound interest on a certain sum for two successive year are rupees two two five and two three eight point fifty. यानी कि एग्जामिनर ने क्या कहा कि पहले ईयर में जो उसका इंटरेस्ट था वो कितना था, टू टू फाइव था, और अगले साल जो उसका इंटरेस्ट हो गया वो टू थ्री एट पॉइंट फाइव हो गया। और ये मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि सक्सेसिव जब इंटरेस्ट हो तो आप क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे। जैसे इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो ये आपके पास थ्री आएगा, ये आपके पास वन आएगा, ये पॉइंट फाइव हो जाएगा। अपॉन में क्या करेंगे, टू टू फाइव और इसका इंटू में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सॉल्व करने के बाद आएगा वन थ्री फाइव जीरो अपॉन में टू टू फाइव। तो पाँच से काटेंगे तो पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस, तो एक कटेगा पाँच से, फिर पाँच चौक बीस और पच्चीस पच्चीस पच्चीस, तो नौ पंजे पैंतालीस और नौ तिया सत्ताईस, तो ये कितना आ जाएगा आपका छः। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा वो मेरा छः परसेंट आएगा, यानी कि ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर सुन लीजिए, उसने पहले साल का इंटरेस्ट दिया था मेरे पास में, आपका टू सक्सेसिव इंटरेस्ट दे रखे थे, तो माना कि पहले साल का इंटरेस्ट था उसका टू टू फाइव, और पहले साल में compoundinterest और सिंपल इंटरेस्ट दोनों बराबर होते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट ईयर में दे रखा था टू थ्री एट पॉइंट फाइव, यानी कि इसके ऊपर जो इंटरेस्ट आएगा होगा उसी को तो मैंने ऐड करके नेक्स्ट ईयर का निकाला होगा, तो दोनों का डिफरेंस करा तो कितना है वन थ्री पॉइंट फाइव अपॉन में टू टू फाइव इंटू में हंड्रेड करेंगे तो मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा जो मुझे चाहिए, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका ऑप्शन जो आपका डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।